नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपका फार्मरोक्स की यूट्यूब बेज़िक उसने चनल में आज की उड़ी लेक्चार है हम डेटेल में स्टेडी करेंगे क्लेवाम 625 टाबलेट के बारे में तो हम जानेंगे उसके बेजिक उसके बारे में के कौन से अलग-अलग medical conditions को ठीक करने के लिए दवाई यूज की जाती है साथी जानेंगे उसके sad effects होगे रहा क्या है उसका dose होगे रहा क्या है कौन से warnings रहते हैं use करने पर और जानेंगे उसके price वगरा क्या है फिर सिखेंगे कौन से drug-drug interactions हो सकते हैं ये medications को लेने पर और सीखेंगे detail में ये medication के बारे में तो ऐसे समझेंगे आपको detail में सिखना है बहुत सरी दवायों के बारे मेडिसिन के बारे में बीमारियों के बारे में था medicine course को जोइन कर सकते हैं pharma rocks के अब उपर तो ये course को जोइन करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application को download कर सकते हैं तो link आपको description box के अंदर मिल जाएगी तो बात हैं topic pure समझते हैं clevam 625 medicine के बारे में ये tablet के अंदर present होता है और दूसरा जो है potassium kleulinate है कि जो 125 mg जितना ये medication के अंदर present है तो यहाँ पर हम उसका label देखोगे तो पता चलेगा कि ये tablet का जो type है वो किस type की tablet है तो ये film coated tablet है फिर यहाँ पर salt content का भी proper detail दिया हुआ है कि amoxicillin जो है वो 500 mg और kleulinic acid या फिर potassium kleulinate 125 mg है titanium dioxide करके उसके अंदर color जो है वो add कि हुआ हम देख सकते है और साथे साथ यहाँ पर एक proper warning लिखी हुए कि ये जो medication है वो sedule H के अंदर आती है तो जब भी उसको retail में बेचा जाता है तो proper prescription के साथ ही उसको बेची जाती है फिर अब उसके label की और detail study करे तो यहाँ पर जो आप देख सकते है कि kleulin जो लिखा है 625 तो वो जो है उसका brand name है 625 किस तरह से आएगा तो आप यहाँ पर समझ सकते है कि 500 mg है amoxicillin 125 mg है अब उसके manufacture की हम बात करें तो उसके manufacture जो है वो Alchem Laboratories जो उसके manufacture है यहाँ पर आप देख सकते है और उसका जो headquarters जो है वो मुंबई में रहता है फिर packing की हम बात करें तो इस तरह से आलू-ालू packing में यह जो medication available हो थी इस तरह का packing करने की जरूत जिसरी है कि यह medication को moisture से अच्छे से prevent करना होता है यहाँ पर आप देख सकते है कि moisture से उसको prevent करना होता है और storage करना होता है 25 degree याँ फिर उससे calm temperature पर यहाँ पर Alchem की detail आप देख सकते है जिसका headquarters मुंबई में है तो अब जमचते है यह medication के अंदर जो salt content है उसके बारे में तो amoxicillin क्या है तो amoxicillin जो है वो एक antibiotic है कि जिसको हम aminopenicillin class का antibiotic drug कहते है और यह popular beta-lactam antibiotic drug है कि जो बहुत सारे bacterial infections को ठीक करने के लिए use की जाती है पर जब यह single use की जाती है बिना किसी combination के तो problem क्या होता है कि bacteria जो है अपने अंदर से enzyme को release करते जिसका नाम है beta-lactamase enzyme और वो enzyme समझो कि जब bacteria produce करते है तो वो क्या करते है यह जो amoxicillin जो है उसके structure को destroy कर देते है जिसके करन यह जो medication है वो काफी कम effective हो जाती या फिर उसकी effect जो अच्छे से नहीं मिलती patient को because कि उसका resistance डेवलप हो जाता है तो यह resistance का problem ना हो इसलिए उसको combination में use किया जाता है potassium chloralinate के साथ तो potassium chloralinate क्या है तो वो beta-lactamase inhibitor drug है कि जो enzyme bacteria ने produce किया amoxicillin के structure को destroy करने के लिए उसकी effect को कम करने के लिए उसी enzyme को यह potassium chloralinate जो हो destroy कर देता है कि जिससे amoxicillin का कोई structure पर असर नहीं होता और वो जो हो prevent करती है degradation amoxicillin का कि जिससे जब भी आप यह combination लेते है तो दवाई की आपको अच्छे से effect मिलती है और infection जो हो अच्छे से ठीक हो जाता है तो आगे समझते हैं उसके use के बारे में कि कौन से अलगले एक use है उसके तो सबसे पहले जो ear infection को ठीक करने के लिए यह medication को use की जाती है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो कान में infection होता है तो वहाँ पर क्या होता है कि pulse formation होता है infection हो जाता है bacteria के करन काफी ज़्यादा दर्द होता है patient को तो ऐसी condition में यह bacteria infection को ठीक करने के लिए clevum 625 जो tablet है वो prescribe की जा सकती है second condition हम देखे तो tooth infection कि जब आपको दात में infection होता है कि दात में इस तरह से cavities बनती है और cavities में जब खाना जमा होता है या फिर कोई भी food particles जमा होने लगते तो उसके करन क्या होता है कि वहाँ पे bacteria का infection होता है और फिर काफी ज़्यादा painful condition produce होती है patients के लिए कि दात में जब infection होता है तो surgeon देखने को मिलती है दर्द होता है तो वो conditions को ठीक करने के लिए भी ये medication को prescribe की जाती है फिर दूसरा उसका use देखे तो sore throat की condition हम कहते है कि गले में खरास या फिर जो हमारा throat होता है वहाँ पे इस तरह से redness हो जाती है वहाँ पे सुझना आते जिसको हम tonsillitis की condition पे कहते है टॉंसिल्स में सुझना आ जाती है दर्द होता है खाने में भी दिक्कत आती है मैं लगे जब निगलते हैं आप तो उस वक्त काफी दर्द वगरा होता है तो वो conditions को ठीक करने के लिए जिसको strap throat भी हम कहते है या फिर sore throat की condition कहते है तो उसके इलाज में भी ये medication को use की जा सकती है फिर दूसरे हम देखे तो जो skin care उपर infections होते है बैक्टेरे के करन समझे कि इस तरह से skin care उपर infections होते है वहाँ पर pulse formation होता है pulse जमा होता है जिसको हम bacterial skin infections कहते है तो उसके इलाज में भी ये medications को दी जा सकती है फिर जितने भी अलग-अलग type के respiratory tract infections है जैसे कि मालनों कि आपके फेपडों में cough जमा हो जाता है chest में infections हो गया है breathing करने में difficulty हो patient को मालनों कि जितने भी respiratory tract infections है जैसे कि pneumonia के condition है bronchitis के condition है lower या फिर upper कोई भी type का respiratory tract में infection हुआ है bacteria के कारण तो उसको ठीक करने के लिए use की जा सकती उसी तरह से जो urinary tract infection है कि मालनों वो infection जो आपका bladder में है urethra में है, ureter में है या फिर kidneys के अंदर तो पूरे urinary tract के अंदर कहावे भी infection है, उसके करन सूजन आ गई है, दर्ध हो रहा है तो वो conditions को ठीक करने के लिए भी ये medication को दी जा सकती है तो UTI के जितने भी symptoms होती जैसे कि बार-बार पेसाप करना जाने पड़े पेसाप करते वक्ट जलन होती तो वो सब symptoms को भी ठीक करेगा ये medication फिर typhed जो fever है कि जिसको हम enteric fever कहते है तो उसमें भी एक option बनता है antibiotic के अंदर, कि अगर कोई दुसरे antibiotic से ठीक नहीं हो रहा है तो उस वक्त आप clay one 625 भी use कर सकते हैं उसके अलावा अब जानते हैं उसके mechanisms के बारे में तो ये दवा एक काम कैसे करती है तो ये क्या करती है कि दुसरे जो penicillins होते है उसी तरह से ये bacteria के अंदर उसकी cell wall जो होती है उसको destroy कर देती है और उसको bacterial cell wall synthesis inhibitor कहा जाता है कि जो bacteria के आसपास अपनी एक protective cell wall होती है तो ये जो cell wall होती है उसको ये जो medicine है वो destroy कर देती है जिसके करन bacteria जो ही वो सरवाय नहीं कर पाते पर उनकी growth जो है वो धीरी-दीरे कम होने लगती है और उसी तरह से जैसे जैसे उनकी growth कम होती जाएगी आपके body में से जो infection है वो ठीक होने लगता है अब आगे समझना ज़रूर है कि ये medication का dose होगे रख्या है तो basic जो dose होता है amoxicillin का तो वो रहता है 250 से लेकर 1000 mg के बीच में रहता है और वो जो dose ये patient दिन में 3 बार जो हो ले सकता है पर ध्यान ही रखना है कि हर एक dose में बीच में at least 6 से लेकर 8 गंटे का time interval होना जरूरी है तो यहाँ पे जो है amoxicillin 500 mg है clevum 625 के अंदर तो minimum dose के हम बात करें तो एक tablet जो है वो patient दिन में 2 बार ले सकता है minimum 6 या 8 गंटे के time interval पे तो treatment lower dose से खास करके आप सुरू कर सकते है और समझे कि dose बढ़ाने की जरूरत पड़ती है तो वो ही tablet दिन में 3 बार उसको ले सकता है patient और बहुत ही severe condition है तो उस वक्त एक tablet जो दिन में 4 बार भी patient ले सकता है पर ध्यान यह रखना है कि 1000 mg maximum dose है उसका दिन में 3 बार मनलब कि maximum 3000 mg से ज्यादा dose जो है वो patient को नहीं देना चाहिए बिकाज उसके करन कुछ side effects वगेरा हो सकती है कि जो हम आगे discuss करते हैं अब बात करते हैं उसके price की तो यह medications की हम price देखें latest तो जिस दिन यह video बन रहा है तो उसके अकड़ेंट की सब्टेंबर में जो हम video बना रहे है 2022 के अंदर तो उसके अकड़ेंट उसकी price जो है 223 रूपीज है 10 टैबलेट का कि अगर आप यह blister purchase करते है 10 टैबलेट का वो आपको 223 रूपीज के आसपास जो है वो पढ़ती है अब बाद के बाद करते हैं उसके side effects के तो सबसे पहले कुछ minor side effects होते है यह medications के कुछ लोगों को यह लेने के बाद nausea, vomiting वगिरा जो फिल करते हैं फिर कुछ लोगों को यह medications लेने के बाद diarrhea जैसा हो जाता है फिर दूसरी कुछ side effects लेके तो stomach pain लेके पेट में दर्ध होने लगता है सीर दर्ध होने लगता है कुछ लोगों को फिर आगे कुछ और complications देखे तो आपके skin के उपर rashes बन सकते हैं कि अगर आपको यह medication suit नहीं कर दी फिर दूसरी कुछ side effects देखे तो vaginal, itching या फिर discharge जो हो सकता है पेशन को फिर swollen, black या फिर hairy tongue बना कि इस तरह से आप देखो कि jeep के उपर आप यह जो condition देख रहे है कि jeep के उपर patient के hair like structure इस तरह से आपको देखने को मिल रहा है जो jeep होती उसके उपर सूजन देखने को मिलती है और वो black color जैसे आपको देखती है तो यह major side effects उसकी हो सकती है अगर आपको यह medication soup नहीं होती या फिर अचानक से आपको इस तरह से reactions होने लगते हैं अब बात करते हैं उसके warning तो यह medication के लिए सबसे पहले warning यह रहेगी कि अगर आपको penicillin की allergy है तो यह medication को use नहीं करना चाहिए यह जो है वो amino penicillin class का antibiotic drug है तो किसी को penicillin की allergy है cephalospurin class की drugs की allergy है तो यह medication से भी आपको allergy हो सकती है तो दियान यह रखना है सबसे पहले कि allergy नहीं होनी चाहिए second condition कि किसी का liver खराब है liver disease के आप पिसेंट है किसी भी stage में है liver का problem तो यह medication को use नहीं करनी चाहिए उसी तरह से समझे कि renal disease यानि कि जिसको kidneys खराब है kidney अच्छे से काम नहीं कर रही तो इन लोगों को भी यह medication orally use नहीं करनी चाहिए फिर ऐसी conditions कि जिसके करन आपके body में अचानक से allergic reactions होने लगते है hypersensitity reactions होने लगते है जैसे कि आप देखो कि यह patient है उसको समझे कि यह medication ली तो अचानक से उसकी आखों में सुजन देखने को मिल रही है उसके heart rate increase होने लगते है abdominal pain हो रहा है काफी ज़्यादा vomiting होने लग रही है जीब या फिर उसके lips के उपर और भी सुजन देखने को मिल रही है या फिर patient जो है वो consciousness जो है उसकी वो चली जाती है patient बेवोस हो जाता है hives develop होने लगते है उसको difficulty होने लगती है breathing में या फिर wheezing या फिर coughing जैसा होने लगता है तो यह medication जो है वो तुरंद लेना जो है वो बंद कर देना चाहिए और patient को proper जो है वो treatment देना जरूर रहते है कि एक type के allergic reactions है severe कि जिसको हम ऐसा कहे सकते है कि hypersensitivity reactions होना तो यह कुछ warnings रहती है Clevam 625 को use करने पर अब बात करते हैं pregnancy में उसको use की जा सकते हैं तो pregnancy में यह medication जो है वो safe होती है यूज़ करने के लिए pregnancy category उसकी B है अब next important topic है वो है drug-drug interactions कि जब समझे के कोई patient Clevam 625 को use कर रहा है दूसरा combination में कौन से दूसरी दवाई आपको use नहीं करनी है तो यहाँ पर हम कुछ medications देखते हैं जैसे कि allopurinol है तो allopurinol और Clevam 625 का आप combination जो कभी भी use नहीं करें उसके करन जो हामफुल side effects हो सकती है और ज्यादा या फिर medications की effect कम हो सकती है second हम देखे तो probenacid करके जो medication आती है उसके साथ use नहीं करें barfarin के साथ उसको use नहीं करें methotrexate के साथ use नहीं करें या फिर mycophenolate mofetil करके जो drug आती है उसके साथ भी कभी combination में Clevam 625 को use नहीं करें तो ऐसे समझें कि आपको detail में सिखना है बहुत सारी दववायों के बारे में बीमारीों के बारे में तो आप medicine course को join कर सकते हैं तो ये course को join करने के लिए आप हमें whatsapp कर सकते हैं या फिर हमारी mobile application को आप download कर सकते हैं link आपको description box में मिल जाएगी तो study material, taste series, video lecture या फिर medicine course के लिए जरूर से whatsapp करें Good luck and all the best